व्याख्यान 40 और इस व्याख्यान से हम समय के साथ बदलते हुए क्षेत्रों के प्रभाव का अध्ययन आरंभ करेंगे। तो आज का व्याख्यान होगा फैराडे का नियम तथा समय के साथ बदलते चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत क्षेत्र की उत्पत्ति। तो अब तक हमने जो भी अध्ययन करा है, उसमें कोई भी समय पर किसी भी मात्रा की निर्भरता नहीं थी। तो जैसे कि हमने चार्जेज या आवेश लिए तो उनको रो आर लिखा और रो आर टी नहीं लिया, या जे आर लिया, जे आर टी नहीं लिया। और इसके कारण जो हमको समीकरण मिले क्षेत्रों के लिए, वे मिले डाइवर्जेंस ऑफ़ ई बराबर रो बटे एप्सिलॉन ज़ीरो, कर्ल ऑफ़ ई बराबर ज़ीरो, डाइवर्जेंस ऑफ़ बी बराबर ज़ीरो और कर्ल ऑफ़ बी बराबर म्यू नॉट जे आर. और ई के लिए जो हमने समीकरण लिखे हैं, इसका अर्थ यह भी हुआ कि हम एक विभव की परिभाषा दे सके। और इसी प्रकार डेल डॉट बी बराबर ज़ीरो के कारण एक वेक्टर पोटेंशियल की परिभाषा दे सके। अब हम इन मात्राओं में कुछ समय पर निर्भरता डालेंगे और देखेंगे तब क्या होता है। तो इसमें जो सबसे पहला नियम आता है वह है फैराडे का नियम।
और ये नियम एक एक्सपेरिमेंटल फैक्ट या प्रयोग करके निकाला हुआ नियम है, जिसके अनुसार यदि किसी परिपथ से जाने वाला चुंबकीय फ्लक्स समय के साथ बदलता है तो उस परिपथ में एक वैद्युत वाहक बल, जिसको हम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसको मैं देवनागरी में भी लिख देता हूँ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स उत्पन्न हो जाता है। ये आप अपनी पिछली कक्षाओं में भी सीख चुके हैं। और इस वैद्युत वाहक बल या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जिसको अब हम ईएमएफ लिखना शुरू करेंगे, का मान d phi by D T अर्थात फ्लक्स के बदलने की दर के बराबर होता है, जहाँ पर फाई फ्लक्स है। और इसके साथ एक तीसरी बात भी आती है, और वह है कि उत्पन्न उत्पन्न ईएमएफ इस प्रकार का होता है कि इसके द्वारा परिपथ में दी जाने वाली धारा फाई के बदलाव का विरोध करती है। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि डेल्टा फाई बढ़ रहा हो और इसके लिए हम दिशा बताएँगे कैसे इसको बढ़ता हुआ माने, कैसे घटता हुआ माने, तो धारा से उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वह डेल्टा फाई को कम करेगा। और यदि डेल्टा फाई कम हो रहा हो तो बी उसे बढ़ाएगा। तो इसमें से जो पहला नियम है इसको हम कहते हैं फैराडे का नियम, और जो दूसरा नियम है कि इसकी दिशा क्या होगी इसको हम कहते हैं लेंज़ का नियम। लेंज़ का नियम एक ऊर्जा संरक्षण के नियम जैसा है, जो कि हम बाद में दिखाएँगे। तो अब देखते हैं कि इसका अर्थ क्या हुआ। तो मान लीजिए कि हमारे पास एक परिपथ है जिसमें एक स्विच लगा हुआ है और ये एक बैटरी से जुड़ा हुआ है। इसी के अनुरूप एक दूसरा परिपथ लेते हैं जिसमें स्विच तो लगा हुआ है परंतु ये जुड़ा हुआ है, तो इससे धारा बह रही है। पहले परिपथ में हम स्विच को ऑन करते हैं, जैसा कि हिंदी में कहेंगे हमने कुंजी को जोड़ दिया, तो इसके कारण इसमें एक धारा बहने लगेगी। तो इसमें D I by D T शून्य से बड़ा होगा क्योंकि धारा बहनी शुरू होगी, और धारा की दिशा इस प्रकार से होगी। और यदि इस दिशा में धारा बह रही है तो ऊपर की ओर जो फ्लक्स आएगा d phi by d t वह बढ़ेगा। और चूँकि अब जो उत्पन्न ईएमएफ है उसको इसका विरोध करना है तो हम जो इसका समीकरण लिखेंगे, मान लीजिए कि बैटरी का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ये स्क्रिप्टेड ई है तो इसके विरुद्ध यह जाएगा। और यदि हम मान लें कि फाई एल के समानुपाती है, phi is equal to L I हम लिख दें तो E minus L D I by D T बराबर I R होगा। तो आप देखेंगे कि जो ऋणात्मक चिन्ह हमने लिखा है, यह दर्शाता है कि इसका हम विरोध कर रहे हैं। इसी प्रकार दूसरे वाले परिपथ में हम स्विच को ऑफ करते हैं, अर्थात कुंजी को हम निकाल लेते हैं। इस दशा में करंट का मान घटेगा और करंट का यदि मान घटेगा तो पुनः जो लेंज के नियम के अनुसार जो ईएमएफ बनेगा वह इस प्रकार होगा कि करंट का मान बढ़ता रहे, क्योंकि इसका अर्थ यह है कि d phi by D T भी कम होगा। तो पुनः यदि हम इसकी समीकरण लिखें तो उसका मान होगा minus L D I by D T बराबर I R. चूँकि D I by D T ऋणात्मक है तो E minus L D I by D T धनात्मक हो जाएगा और फिर से करंट उस ओर बढ़ेगी। तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही दशाओं में समीकरण एक सा है। और इस कारण हम लिख सकते हैं कि जो ईएमएफ पैदा हुआ है और उसको अब हम कहेंगे ईएमएफ उत्प्रेरित, या अंग्रेजी में इसको बोलते हैं इंड्यूस्ड, बराबर minus d phi by D T. तो यह समझाने के बाद मैं अगले पृष्ठ पर दोबारा से लिखूँगा। तो इन परिपथों द्वारा हमने देखा कि जो उत्प्रेरित या इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा उसको हम minus d phi by D T समीकरण से दर्शाते हैं। और पुनः आपको बता दूँ कि ये जो ऋणात्मक चिन्ह है, ये लेंस का नियम है। अब आप कह सकते हैं कि इससे अंतर क्या पड़ता है। आप तो किसी परिपथ को देखें तो अंदाज़ा लगा सकते हैं किस ओर फाई बढ़ रहा है, किस ओर कम हो रहा है। तो ये एक ऋणात्मक चिन्ह लगाने की क्या आवश्यकता है? इसकी आवश्यकता है क्योंकि जब हम गणित करते हैं तो उसमें इसका बहुत अंतर पड़ता है। तो पुनः मैं आपको ध्यान दिलाना चाहूँगा, दिशाओं पर ध्यान दें, क्योंकि यहाँ पर आई एक पथ यानी कि किसी तार पर है और उत्पन्न होने वाले क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र बी या इसका फ्लक्स फाई इस समतल के लंबवत हो सकता है या इसके होते गुजरता है, तो पथ के तल के लंबवत हो सकता है। तो हमें इनकी दिशाओं के लिए पहले से तय की हुई परिपाटी के अनुसार चलना होगा। तो आमतौर पर जैसे हमने पहले देखा था कि यदि हम वामावर्त दिशा में जा रहे हैं तो उसको हम धनात्मक ले लेते हैं, दक्षिणावर्त दिशा को हम ऋणात्मक ले लेते हैं, और जो समतल है या उसका क्षेत्रफल है उसके लिए हम दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग करके उसकी दिशा का निर्धारण करते हैं। तो हमें इन बातों का ध्यान रखना होगा, लेकिन जो भी दिशा हम एक बार कोई परिपाटी माने तो उसके ही साथ चलना होगा, क्योंकि बीच में यदि हम दिशाओं को बदलेंगे तो हमारी गणित गलत हो जाएगी। तो एक जो आमतौर पर वामावर्त दिशा धनात्मक होती है और ये हमारी परिपाटी है, ये कोई नियम नहीं है। और दक्षिणावर्त दिशा ऋणात्मक होती है और क्षेत्रफल की दिशा दाएँ हाथ के नियम से तय होती है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। तो जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि थोड़ी सी व्याख्या हम कर देते हैं लेंज़ के नियम की, और इसका हम विशेष तौर पर संबंध निकालेंगे ऊर्जा संरक्षण से संबंध। तो मान लीजिए हमारे पास एक परिपथ है जिसमें कुछ धारा बह रही है और इसका प्रतिरोध आर है। किसी तरीके से हमने ये धारा इसमें बहा दी। तो यदि हम उत्प्रेरित ईएमएफ बराबर इसको D L D I by D T लें और वो ऋणात्मक चिन्ह ना लें, तो चूँकि यहाँ एक प्रतिरोध है तो जो धारा ज़ीरो समय पर थी वो धीरे धीरे कम होगी। तो हमारी जो समीकरण बनेगी वह ईएमएफ तो L D I by D T होगा, ये बराबर आर आई होगा। और इससे आप देख सकते हैं कि आई समानुपाती हो जाएगा E raise to R by L T के। तो यदि आप इसको देखें जो हमको हल मिला है इस समीकरण का, तो इसके अनुसार धारा समय के साथ बढ़ती है और ये बढ़ती है तो I square R joule heating भी बढ़ती जाएगी, जो ऊष्मा है इस प्रतिरोध में बढ़ती जाएगी, तो अपने आप ऊर्जा पैदा हो रही है और ऐसा नहीं हो सकता। इसका अर्थ यह होगा कि जूल ऊष्मा का उत्पादन भी बढ़ता जाएगा और यह ऊर्जा संरक्षण के अनुसार नहीं है। तो ये गलत है। तो यदि, जैसे मैंने पहले कहा कि ये जो हम ऋणात्मक चिन्ह सामने रखते हैं लेंस के नियम के लिए, ये आवश्यक है जब हम गणित करते हैं। इसी प्रकार यदि आप देखें कि यदि हम minus L D I by D T लेते हैं, ये बराबर आर आई लें, तो इसका अर्थ यह होगा कि I proportional to E raise to minus R by L T होगा। और इसका अर्थ यह है कि समय के साथ आई घटती है और धीरे धीरे शून्य हो जाती है। तो जितनी भी इसमें एक कोई ऊर्जा संरक्षित थी वो पूरी तरह से ऊष्मा बदलती है और उसके बाद आई शून्य हो जाती है। तो इस ऋणात्मक चिन्ह का जो हमको प्रतीकात्मक लग रहा था कि इसकी वजह से ये विरोध करता है, ये दिखाता है, इसका गणितीय महत्व है और इसलिए इसको रखना बहुत आवश्यक है। तो अब तक हमने देखा कि फैराडे का नियम कहता है कि यदि हमारे पास कोई परिपथ है और इससे होकर जाने वाला फ्लक्स फाई बदल रहा हो तो इसमें एक ईएमएफ उत्प्रेरित या इंड्यूस हो जाता है और यह minus d phi by D T द्वारा दिया जाता है। अब हम इसी नियम को एक दूसरे दृष्टिकोण से देखते हैं। तो एक इस नियम को देखने का या समझने का एक दूसरा दृष्टिकोण, और इसको हम कहेंगे गतिक वैद्युत वाहक बल, या अंग्रेजी में Motional EMF, motional EMF. तो इसका अर्थ भी समझते हैं। तो मान लीजिए आपके पास समझने के लिए एक इस लेटे हुए यू के आकार का कोई तार है और इसमें चुंबकीय क्षेत्र अंदर की ओर जा रहा है और दिशा चूंकि हम बार-बार उसकी बात कर रहे हैं तो मैं इसका दूसरा समारूप भी बना दूंगा जिसमें चुंबकीय क्षेत्र बाहर की ओर आ रहा है। और इसमें हमने एक और तार रखा है जिसको हम मान लीजिए दाईं ओर एक गति v से खींच रहे हैं। तो फैराडे के नियम के अनुसार जो इसमें ईएमएफ पैदा होगा वो बराबर होगा minus d phi by D T, और यदि इस चुंबकीय क्षेत्र का मान B हो तो इसका मान हो जाएगा इस U की जो चौड़ाई है W, जिसको हम मान लेते हैं, तो W B एक समान है और इसके क्षेत्रफल में होने वाला परिवर्तन जो कि हो जाएगा V। तो WV जो है इसके क्षेत्रफल में होने वाला परिवर्तन है, उसको यदि हम B से गुणा करें तो हमको d phi by D T मिल जाता है। और सामने हम एक ऋणात्मक चिन्ह रखते हैं ये दिखाने के लिए कि ये उसका विरोध करेगा इस बदलाव का। तो पहले जो चित्र है हरा वाला, उसमें अंदर की ओर जाता हुआ फ्लक्स बढ़ रहा है। इसका विरोध करने के लिए अंदर की ओर जाते हुए फ्लक्स के बढ़ाव को कम करना होगा, तो जो पैदा जो चुंबकीय क्षेत्र होगा इस धारा की वजह से वह बाहर की ओर आना चाहिए, तो इसमें धारा इस ओर बहने लग जाएगी। अब इसको आप गणितीय रूप से देखें तो अंदर को जाते हुए फ्लक्स को हम ऋणात्मक लेते हैं क्योंकि यह फ्लक्स एक दक्षिणावर्त धारा से पैदा होता है, तो यदि वह बढ़ रहा है तो ऋणात्मक दिशा में ये बढ़ रहा है। इसको बदलने के लिए हमको धनात्मक दिशा में एक चुंबकीय क्षेत्र पैदा करना होगा और उसके लिए जो धारा है वह धनात्मक दिशा में यानी कि वामावर्त बहनी चाहिए, वही हम देख रहे हैं। इसी प्रकार जो दूसरा हमने इसी का उदाहरण लिया है जिसमें कि बी बाहर की ओर आ रहा है तो ये बाहर की ओर बढ़ेगा, अर्थात इसका धनात्मक दिशा में बढ़ रहा है। तो धारा ने एक ऋणात्मक दिशा में बी पैदा करना चाहिए और इसलिए पैदा होने वाली धारा दक्षिणावर्त होगी। तो आप देखिए वह ऋणात्मक चिन्ह और ये सब जो है आपस में इस तरीके से अच्छे से जुड़े हुए हैं क्योंकि हमने उनकी परिभाषा ठीक से दी है। तो फैराडे के नियमानुसार ये होगा। अब इसी को यदि हम देखना चाहें गतिक वैद्युत वाहक बल के अनुसार, तो यदि हम इस छड़ में, तो छड़ को मैं एक दूसरे रंग से, गुलाबी रंग से यहाँ पर दिखा रहा हूँ दाईं ओर, इसको देखें और ये दाईं ओर चल रही है तो इसमें अंदर सब आवेश जो है वे दाईं ओर चल रहे हैं। तो we cross B इसमें बल लगेगा। पहले वाले केस में we cross B बल ऊपर की ओर लगेगा, ये इसमें लगने वाला बल होगा, और दूसरे वाले केस में we cross B बल नीचे की ओर लगेगा और इसके कारण उसी दिशा में ये आवेश बहने लगेंगे। लेकिन अब इसको हम इसकी व्याख्या दूसरे तरीके से कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि इन आवेशों पर लगने वाले बल के कारण इन पर कुछ कार्य किया जा रहा है, इनको कुछ ऊर्जा दी जा रही है और वह ऊर्जा ईएमएफ या विद्युत वाहक बल के अनुसार के, के, के रूप में बाहर आती है। तो हम देखते हैं कि एक Q आवेश को W दूरी चलने पर दी गई ऊर्जा बराबर होगी इस पर लगने वाला बल Q V B गुणा दूरी W, और इसलिए EMF जो कि प्रति इकाई आवेश पर जो ऊर्जा होती है वह होती है, बराबर हो जाएगी Q V B W बटा Q बराबर V B W। तो इसका मान भी वही आता है जो कि d phi by D T से आता है। लेकिन यहाँ पर चूंकि हम एक दूसरे तरीके से इसकी व्याख्या कर रहे हैं तो इसको हम गतिक वैद्युत वाहक बल या मोशनल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं। आप देख रहे हैं कि दोनों एक ही चीज़ है, इनमें कोई अंतर नहीं है, लेकिन इसको हम पहले एक उदाहरण करेंगे इसका और उसके बाद दिखाएँगे थोड़ा एक सरल तरीके से, थोड़ा सा सरल गणित करते हुए कि वास्तव में दोनों एक ही हैं। तो पहले इसका एक उदाहरण कर लेते हैं। चित्रानुसार एक सुचालक से बनी तश्तरी, इसकी त्रिज्या आर है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में इसका मान बी है, कोणीय वेग ओमेगा से घूम रही है। इसके केंद्र और परिधि के बीच उत्पन्न वैद्युत वाहक बल का मान ज्ञात करें। तो चित्र मैं आपके लिए बना देता हूँ। इस चित्र में एक ये तश्तरी है जो कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में है। इसको मैंने पहले लिखा नहीं कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ये बी में है और ये अपने अक्ष के चारों ओर ओमेगा कोणीय वेग से घूम रही है। तो हम चाहते हैं कि इसका केंद्र ओ और परिधि, जिस पर एक बिंदु हम P ले लेते हैं, उसके बीच में क्या वैद्युत वाहक बल पैदा होगा। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि वैद्युत वाहक बल को हम मोशनल ईएमएफ भी कहते हैं या फैराडे के नियम से डेल्टा फाई डेल्टा टी निकाल कर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आसान होगा कि हम इसको मोशनल ईएमएफ के रूप में निकालें। तो इसको निकालने के लिए हम देखते हैं कि यदि मैं एक आवेश बीच में क्यू आवेश कहीं पर ले लूं दूरी आर पर, तो आर दूरी, दूरियाँ हम केंद्र से नाप रहे हैं, पर आवेश Q पर लगने वाला बल, और ये बल क्यों लग रहा है इस पर? क्योंकि इसकी एक गति है और ये एक चुंबकीय क्षेत्र में घूम रहा है। तो ये होगा Q V B, जिसका मान होगा Q omega R B, और ये बाहर की ओर होगा, जैसा कि चित्र से विदित है, क्योंकि ये यहाँ पर अंदर की ओर जा रहा है। तो इतना इस पर बल लग रहा है। तो यदि आवेश O से P तक आता है तो इसके द्वारा अर्जित ऊर्जा बराबर होगी बल डी आर, चूँकि बल आर पर निर्भर कर रहा है, ज़ीरो टू are. और ये आप आसानी से निकाल सकते हैं, इसका मान आ जाएगा Q omega R square B बटा दो। इसलिए जो ई एम एफ होगा वह इस ऊर्जा को Q से डिवाइड करने पर मिलेगा, उसका मान हो जाएगा Q R square B बटा दो। ये उदाहरण हमने निकाला। इसी के थोड़े-थोड़े अलग-अलग रूप भी आप देखते हैं। इसी का एक रूप यह है कि मान लीजिए हम एक छड़ ले लें और इस छड़ को एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में इसके एक छोर से जाने वाले अक्ष के चारों ओर ओमेगा से घुमाएँ। तो मैं आपसे सवाल पूछ सकता हूँ कि इस छड़ के दोनों छोरों के बीच में वैद्युत वाहक बल कितना होगा। तो उसमें भी मान ई एम एफ बराबर ओमेगा आर स्क्वायर बी बटा दो ही आएगा। अब आप कह सकते हैं कि मैंने पहले कहा कि गतिक ई एम एफ, गतिक वैद्युत वाहक बल और डी फाइव डी टी से निकाला हुआ ई एम एफ एक ही होते हैं, तो कैसे यहाँ पर हम वो परिपथ बनाएँगे जिसमें हम ऐसा देख सकें। तो वो दिखाने के लिए पहले मैं जो तश्तरी ली थी उसको देखता हूँ और उसके केंद्र और ओ और पी के बीच में बाहर से एक तार लगाकर परिपथ पूरा करता हूँ। तो इस परिपथ को बाहर का तार दिखाने के लिए हम इस प्रकार दिखा सकते हैं। और एक संदर्भ रेखा रेफरेंस लाइन ले लेते हैं। तो आप देखेंगे कि जब पॉइंट पी जहाँ पर दिखाया गया है वहाँ पर है और जब उसके थोड़ा सा बाहर चले जाता है, जिससे कि परिपथ इस प्रकार पूरा होता है तो ये रेफरेंस लाइन और ओपी के बीच में इतना क्षेत्रफल अतिरिक्त आ जाता है। तो डेल्टा क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा इस त्रिभुज का मान, क्योंकि ये डेल्टा टी बहुत छोटा है तो इसका मान हो जाएगा ओमेगा आर डेल्टा टी, ये तो ये दूरी हो गई इसमें पी और इसकी नई जो स्थिति है उसके बीच में, गुणा आर बटा दो, इसका मान हो जाएगा ओमेगा आर स्क्वायर बटा दो डेल्टा टी। तो इसलिए डेल्टा फाई इस परिपथ से होकर गुजरने वाला, क्योंकि बी तो इसके बाहर या अंदर ही जा रहा है, बराबर हो जाएगा ओमेगा आर स्क्वायर बटा दो बी डेल्टा टी। और इसलिए ई एम एफ बराबर डेल्टा फाई बटा डेल्टा टी, इसका हम खाली मान निकाल रहे हैं, बराबर हो जाएगा ओमेगा आर स्क्वायर बटा दो बी, जो कि पहले जो हमने बल निकाल कर जो निकाला था वह वही है। तो आपको यहाँ पर भी दिख रहा है कि दोनों से एक ही मान मिलता है। सोचने का ढंग थोड़ा थोड़ा अलग है। पहले में हमारा दृष्टिकोण है कि एक चलते हुए आवेश पर चुंबकीय क्षेत्र से बल लगता है, और यहाँ पर हमारा दृष्टिकोण है कि बदलते हुए फ्लक्स से एक ईएमएफ पैदा होता है, लेकिन जो उसका उत्पन्न होने का तरीका है वह एक सा है, और वह है कि इस आवेश पर बल लगना, चूंकि ये चल रहा है। तो यह मान गतिक ईएमएफ के बराबर है। तो इस प्रकार हमने देखा कि दोनों तरीके से एक ही उत्तर मिलता है। तो अब हम देखेंगे कि कैसे यह दिखाएं, और यह दिखाने के लिए हमको गणितीय तरीका का प्रयोग करना होगा कि वास्तव में डेल्टा फाई डेल्टा टी और गतिक ईएमएफ एक ही होते हैं। तो इसको अब हम आपको दिखाएंगे। तो मान लीजिए इसके लिए कि हमारे पास एक समान बी है और इसके बीच में एक हम गणित को बहुत सा सरल रखेंगे, इसलिए एक बीच में एक छल्ला लेते हैं आर त्रिज्या का, जिसका तल इस बी के लंबवत है। तो यदि इस छल्ले को हम चलाएँ वी गति से तो यहाँ पर d phi by D T शून्य होगा। शून्य क्यों होगा? क्योंकि इसके फ्लक्स में कोई बदलाव नहीं आ रहा है। फ्लक्स बराबर है पाई आर स्क्वायर बी और सब कुछ एक समान है तो ये डेल्टा फाई बटा डेल्टा टी शून्य है। इसका अर्थ यह हुआ कि ई एम एफ उत्प्रेरित होकर जो बन रहा है वह शून्य है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि चूंकि वी ऊपर की ओर है तो गतिक ई एम एफ बनने के लिए एक बी होना चाहिए उसी समतल में, वो भी नहीं है। तो डी फाई डी टी से बराबर शून्य से भी हमको ई एम एफ उत्प्रेरित शून्य मिलता है और गतिक ई एम एफ भी शून्य है, क्योंकि इस छल्ले में किसी आवेश Q पर कोई बल नहीं लग रहा। तो अब हम मानेंगे कि dB dz शून्य नहीं है। यदि ऐसा है तो जैसे जैसे छल्ला ऊपर की ओर जाएगा, इसमें से होकर जाने वाला फ्लक्स बदलेगा और इसमें एक ईएमएफ पैदा होगा। और अब हम देखेंगे कि कुछ और भी इसमें एक सटल पॉइंट्स या कुछ ध्यान देने योग्य बात आती हैं। तो पहले उसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि यदि dB by dz शून्य नहीं है, इसका अर्थ यह है कि हम कह रहे हैं जो z घटक है इसका वह z के साथ बदल रहा है, इसीलिए dB by dz शून्य नहीं है। लेकिन हमें यह भी पता है कि डाइवर्जेंस ऑफ B शून्य होती है। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि हम सिलिंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स का प्रयोग करें, one over S d by d S S B S plus d B Z by d Z बराबर शून्य। तो यदि ये शून्य नहीं है तो ये मात्रा भी शून्य नहीं होगी, और इसका अर्थ यह हुआ कि बी एस शून्य नहीं है, क्योंकि इसका डाइवर्जेंस शून्य है बी का, इसके कारण ये होता है। तो यदि बी का z घटक बदल रहा है, वो मान लीजिए कम या ज़्यादा हो रहा है, तो एक s कंपोनेंट भी साथ में बी का होगा।
यह हम देख सकते हैं कि यदि बी जेड इस प्रकार है तो एक एस का कंपोनेंट होगा। और ये बल रेखाएँ घुमावदार इसीलिए हैं क्योंकि एस कंपोनेंट भी होगा। अब आप देखें कि यदि इसमें एक छल्ला ऊपर की ओर चले तो इसमें जो भी अंदर आवेश क्यू होगा, उसकी गति तो ऊपर की ओर है, लेकिन उसमें एक बी उसके धनात्मक दिशा में उसका घटक है। इसी प्रकार दूसरे वाले में भी यदि मैं एक छल्ला बनाऊँ, इसमें किसी भी आवेश पर ऊपर की ओर वी है और अंदर की ओर बी एस है तो इस पर एक बल लगेगा। तो इन दोनों दशाओं में क्यू पर एक बल लगेगा। और यदि यह बल निकाला जाए तो इसका मान बराबर होगा V, क्योंकि हम V मान रहे हैं एक सा है, B गुणा Q। और छल्ले में एक चक्कर पूरा करने में प्राप्त ऊर्जा बराबर होगी, ये बल चूँकि इसके फाई दिशा में है, क्यू वी बी गुणा टू पाई आर, और इसका अर्थ यह होगा कि ई एम एफ बराबर हो जाएगा two pi V B R. और इसको हमने चलायमान या गतिक वैद्युत वाहक बल उस तरीके से देखा है। अब देखते हैं डेल्टा फाई डेल्टा टी करके क्या निकलता है। तो यदि हम डेल्टा फाई डेल्टा टी करें तो डेल्टा फाई बटा डेल्टा टी बराबर होगा वन ओवर डेल्टा टी, और डेल्टा फाई का मान निकाल लेते हैं। वह होगा इसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर और इसमें होने वाला बदलाव बी में। तो हम चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालेंगे z plus V delta T पर और इससे घटा देंगे बी जेड, और ये इसका z component है। तो इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि ये है one upon delta T B dot D S, यहाँ की ये इसका इंटीग्रल है ऊपरी और नीचे की सतह पर। तो बी डॉट डी एस केवल ऊपरी सतह पर इसका मान धनात्मक है और निचली सतह पर क्योंकि डी एस का मान उल्टी दिशा में होगा तो ये एक ऋणात्मक आ जाता है और यही इसका मान होगा। तो यदि हम इसको निकालते हैं तो हमने क्या करा है, एक, एक ही हम जिसमें चित्र बना लेते हैं। मान लीजिए बी इस प्रकार जा रहा है, तब डेल्टा फाई डेल्टा टी बराबर है one upon delta T integral B dot D S ऊपरी तथा निचली सतह। तो ये जो छल्ला था ये z से यहाँ पर z plus v delta t तक चले गया और हम ये जो इंटीग्रल निकाल रहे हैं इन ऊपरी और निचली सतह के ऊपर निकाल रहे हैं। अब देखिए हम गणित का प्रयोग करेंगे, पर b dot ds इस सिलेंडर के सभी सतहों पर बराबर हो जा, हो जाएगा divergence of B dV इस सिलेंडर के ऊपर, और डाइवर्जेंस ऑफ बी शून्य है इसलिए ये शून्य हो जाएगा। और इसको हम लिख सकते हैं, जो बाएँ हाथ वाला पद है इसको लिख सकते हैं बी डॉट डी एस ऊपरी और निचली सतह plus B dot D S इसकी गोलीय जो सतह है, और ये बराबर हो जाएगा बी डॉट डी एस ऊपरी और निचली सतह प्लस, चूँकि वी डेल्टा टी बहुत छोटा है इसको हम बी एस का खाली मान लेंगे जो किसी भी एक जेड पर है, क्योंकि उसका जो उसमें सुधार होगा वो सेकंड ऑर्डर होगा डेल्टा टी में। तो B S two pi R V delta T.
तो अब आप देख सकते हैं कि जो डेल्टा फाई डेल्टा टी होगा, वह है बी डॉट डी एस ऊपरी और निचली सतह, और ये बराबर हो जाएगा minus B S two pi R V delta T बटे डेल्टा टी, यहाँ पर बटा डेल्टा टी था, और ये बराबर आ जाएगा two pi R V B S. ये वही मान है जो हमने पहले निकाला था। तो आप देख सकते हैं हमने गणितीय तरीके से ये बता दिया कि डेल्टा फाई डेल्टा टी और जो गतिक वैद्युत वाहक बल होता है वह एक ही होता है। और इसमें हमने डाइवर्जेंस थ्योरम का प्रयोग करा, डाइवर्जेंस की प्रमेय का प्रयोग करा, और यह भी देखा कि बी बदलना चाहिए। यदि बी नहीं बदलता है तो कोई ईएमएफ पैदा ही नहीं हो रहा था। तो इस तरीके से हमने इन दोनों को एक ही दिखा दिया। तो इसी के साथ हम इस व्याख्यान को समाप्त करते हैं और अगले व्याख्यान में हम देखेंगे कि कैसे इस नियम से हम यह भी निकालते हैं कि एक बदलते हुए चुंबकीय क्षेत्र से वैद्युत क्षेत्र पैदा होता है। तो इसको हम व्याख्यान को समाप्त करते इसका सारांश देते हैं कि यदि किसी परिपथ से होकर जाने वाला फ्लक्स फाई समय के साथ बदल रहा हो, और अभी तक समय के साथ बदलने के लिए हमने केवल परिपथ को ही बदला है, तो उसमें एक ईएमएफ उत्पन्न होता है और ईएमएफ का मान बराबर होता है minus d phi by d T. ये तो हो गया फेराडे का नियम। तो इसमें हमने लेंस के नियम के अनुसार पहले ही एक ऋणात्मक चिन्ह लगा रखा है, तो फेराडे के नियम को पूरी तरीके से हम इसी प्रकार लिखते हैं। और दूसरी बात कि गतिक वैद्युत वाहक बल और d phi by d T एक ही मात्राएँ हैं। यदि d phi by d t परिपथ के चलायमान होने के कारण होता है। तो यदि इसमें जो फ्लक्स का बदलाव है वह परिपथ के चलायमान होने के कारण होता है तो हमने देखा कि वैद्युत वाहक बल, गतिक वैद्युत वाहक बल और d phi by d t एक ही होते हैं। मैं विशेष रूप में कह रहा हूँ कि यदि परिपथ के चलायमान होने के कारण होता है, क्योंकि अब हम अगले व्याख्यान में फैराडे के नियम का एक दूसरा प्रारूप देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि बदलता हुआ चुंबकीय क्षेत्र भी एक वैद्युत क्षेत्र पैदा करता है। Thank you.